दोस्तों, नमक पारों के बिना तो दिवाली अधूरी रहती है। अक्सर हर कोई अपने घर में नमक पारे बनाता है, पर बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके नमक पारे खस्ता नहीं बनते हैं या फिर नमक पारे थोड़े से टाइट हो जाते हैं। तो आज की इस रेसिपी में मैं आपको वो सारी टिप्स बताऊंगी जिनका इस्तेमाल करके आप एकदम खस्ता, बिल्कुल बाजार के जैसे नमक पारे घर में बड़ी ही आसानी से मात्र पाँच मिनट में तैयार कर पाएंगे। तो चलिए बिना देर किए हुए एकदम खस्ता, मुंह में घुल जाने वाले नमक पारों को बनाना शुरू करते हैं। नमक पारे बनाने के लिए मैंने ये रखी है 500 ग्राम मैदा, और अगर आप कप के हिसाब से देखेंगे तो ये चार कप मैदा है। अब भाई दिवाली है तो दिवाली पे नमक पारे बनते ही हैं, इसलिए मैं ज़्यादा क्वांटिटी में ये नमक पारे बना रही हूँ। आप कम क्वांटिटी में भी मैदा इस्तेमाल कर सकते हैं। और डालेंगे आधा चम्मच कलौंजी यानी कि मंगरेल। साथ ही साथ इसमें डाल देते हैं हम एक चम्मच नमक यानी कि रेगुलर सॉल्ट, आधा चम्मच अजवाइन, और साथ ही साथ इसमें डालेंगे हम एक कप तेल मोइन के लिए। तो ये मैंने मिला दिया है और डाल दिया है तेल। अब हम तेल को अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर बहुत ज़रूरी है कि जो नमक पारे हैं इनमें अगर तेल की मात्रा प्रॉपर नहीं होगी तो नमक पारे खस्ता नहीं बनेंगे। तो इसलिए मैंने चार कप मैदा के लिए एक कप तेल का इस्तेमाल किया है। अगर आप कम क्वांटिटी में नमक पारे बना रहे हैं यानी दो कप मैदे के नमक पारे बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर मोइन के लिए आधा कप तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। मिला लिया है तेल को अच्छे से। चलिए इसको हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए मुट्ठी में मैंने दबा के देखा, ये अच्छे से दब रही है यानी बाइंड हो रही है। इसका मतलब है कि मोइन एकदम परफेक्ट है। अब मैंने डाल दिया है थोड़ा सा पानी, और पानी डालकर हम डो तैयार करेंगे। तो पानी इकट्ठा करके ना डालें, थोड़ा थोड़ा करके ही डालें, नहीं तो डो लूज हो जाएगा, फिर नमक पारे बनाना मुश्किल पड़ेगा। हमें यहाँ पर थोड़ा सा टाइट डो तैयार करना है। जिस तरीके का डो पूड़ी बनाने के लिए लगाते हैं ना, उसी तरीके का हमें यहाँ पर डो लगाना है। डो यहाँ पर रेडी हो चुका है, तो इसको किया है मैंने एक बोर्ड पर ट्रांसफ़र, और अब हमें इसको अच्छे से मसलते हुए थोड़ा सा चिकना कर लेना है। तो चिकना करने के लिए बोर्ड पे रखें या फिर आप किसी भी फ्लैट या समतल जगह पे भी इसको रखकर अच्छे से चिकना कर सकते हैं। चिकना होने के बाद अब हम इसके करेंगे तीन बराबर बराबर भाग, और इन भागों का हम एक बड़ा सा पेड़ा तैयार करेंगे। ये देखिए पेड़ा बनने के बाद अब हम बेलन की मदद से बेलते हुए इसकी बड़े साइज़ की रोटी बनाएंगे। तो जितना आप पतला बेल सके इसको आप उतना पतला बेल लीजिए। ये देखिए रोटी यहाँ पर बन गई है। आप देख सकते हैं मैंने इसको खूब पतला बेला है और बड़ा सा बेल लिया है। अब हम चाकू की मदद से इसके नमक पारे काट लेते हैं। तो मैं यहाँ पर नमक पारे थोड़े से लंबे लंबे बना रही हूँ, जो कि बाज़ार में मिलते हैं, उसी तरीके के मैं यहाँ पर नमक पारे काट रही हूँ। आप चाहें तो इनको छोटे छोटे आकार में भी काट सकते हैं।
ये यहाँ पर सारे नमक पारे कट चुके हैं। अब इन नमक पारों को हम निकालेंगे। तो निकालने के लिए ये चाकू का इस्तेमाल करेंगे। चाकू को हम इस तरीके से अंदर की तरफ घुसेड़ेंगे। ये देखिए कितनी आसानी से नमक पारे यहाँ पर बाहर निकल आए हैं और एकदम अलग-अलग हैं और बहुत ही बढ़िया बने हैं। तो चलिए इनको तल लेते हैं। नमक पारों को तलने के लिए मैंने ढाई सौ एम एल तेल को कर लिया है अच्छे से गरम। गरम गरम तेल में हमें नमक पारों को डालना है। उससे पहले हम तेल चेक कर लेते हैं गरम हुआ कि नहीं। तो ये मैंने थोड़ा सा टुकड़ा डाला, ये देखिए तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं कटे हुए नमक पारे और फ्लेम को कर देंगे मीडियम। मीडियम फ्लेम पे इन नमक पारों को हमें अच्छे से सुनहरा कलर होने तक तलना है। और बीच-बीच में हम दो से तीन बार ऐसे करछी की मदद से पलटते रहेंगे, जिससे कि नमक पारे एक साइड जले ना और सारे तरफ सेम कलर आने तक तल जाएं। ये देखिए सारे नमक पारे यहाँ पर तल गए हैं और इनको तलने में लगा है मीडियम फ्लेम पे लगभग पाँच मिनट। पाँच मिनट पे नमक पारे तल के रेडी हो चुके हैं। बढ़िया सा इनका कलर आ गया है। तो चलिए इनको हम निकाल लेते हैं और सेम प्रोसेस का इस्तेमाल करके हम और नमक पारे भी तल के तैयार करके रख लेते हैं। दोस्तों ये हो गए हमारे दिवाली के लिए स्पेशल नमक पारे खाने के लिए तैयार। तो इन नमक पारों को आप दिवाली पर ज़रूर ट्राई करें। इसी तरीके से मेरे साथ जुड़े रहिए। मिलेंगे आपके साथ अगली नई रेसिपी में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। आपका दिन शुभ हो। नमस्ते।